अस्सलाम वालेकुम जी, welcome है Reda food factory YouTube channel पर। आज मैं आप लोगों के लिए Eggless Chocolate cake की रेसिपी लेके आई हूँ। विदाउट ओवन बनाना सिखाऊंगी और सिर्फ़ और सिर्फ पाँच मिनट में बन के तैयार होगा। सुपर सॉफ्ट Chocolate cake की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक बाउल लिया है मैंने बड़े साइज़ का, उसके अंदर मैंने डाला है आधा कप दूध। दूध Room Temprature पर होना चाहिए। थ्री टेबल स्पून Oil add किया है। अब हाफ़ टी स्पून विनेगर जाएगा, यानी कि सफ़ेद सिरका आधा चाय का चम्मच। इससे डालने से Cake फूलेगा। थोड़े से ड्रॉप Vanilla essence के डालेंगे। Vanilla essence अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। जो हैंड विस्क होता है, हैंड बीटर हर घर में होता है, अगर आपके पास नहीं है तो चम्मच पकड़ें और मिक्स करना शुरू करें। अब इसमें डाल देंगे आधा कप पिसी हुई चीनी, जो घर में रेगुलर शुगर होती है उसको मिक्सी में डाल के पीस लिया है और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इतना मिक्स करना है कि चीनी इसमें हल हो जाए। जैसे ही चीनी इसमें हल होगी तो इसमें डालेंगे ड्राई INGREDIENTS, जिसके लिए मैंने आधा कप मैदा लिया है। One fourth cup cocoa powder add करेंगे और वन टीस्पून Baking powder डालेंगे। ये Baking powder है, मीठा सोडा नहीं है। सारे INGREDIENTS मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप वहां जाके नोट कर सकते हैं। सब चीज़ों को अच्छे से छान के डालिएगा ताकि कोई भी गुठली ना रहे। अब आपने इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है एक ही डायरेक्शन में, किसी मशीन की ज़रूरत नहीं है। बस आपने अच्छे से इतना मिक्स करना है कि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। यहाँ पे वीडियो की स्पीड ज़रा तेज़ है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। वैसे यहाँ पे मैं आहिस्ता आहिस्ता इसे मिक्स कर रही हूँ। एक दो मिनट में जी बैटर बन के तैयार हो गया है। इस तरह का लम्स फ्री बैटर होना चाहिए। अगर आपका बैटर ज़रा गाढ़ा बना है तो आप इसमें एक या दो चम्मच या उस हिसाब से आप दूध डाल सकते हैं ताकि बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह की हो जाए। वैसे जो मैंने आपको मेजरमेंट बताई है इससे ऐसा ही बैटर बनेगा इंशाल्लाह। अब जी इसको बेक करने की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मोल्ड लिया है। यहाँ पे सिक्स या सेवन इंच का मेरे पास लूफ पैन है। आप कोई सा भी बोल है आपके पास, प्लास्टिक का कोई भी डब्बा है जो माइक्रोवेव सेफ हो वो लेना है। उसके अंदर कागज़ लगाएंगे, जो रजिस्टर का कागज़ होता है, इसके ऊपर अच्छे से Oil ग्रीस कर देंगे। Oil इसलिए लगाते हैं ताकि Cake जब बेक हो तो आसानी से बाहर निकल जाए। अब जी इसमें डाल देंगे अपना ज़बरदस्त सा बैटर। जिस तरह मैंने बताया सेम उसी तरह बैटर को बनाइएगा, ओवर मिक्स ना कीजिएगा। ज़्यादा मिक्स करेंगे तो बैटर के जो है ना फूलेगा नहीं, वो Cake सख्त बनेगा, ठीक है। तो बस अब इसे बेक करने की तरफ चलते हैं। तो जो जिस ओवन में खाना गर्म करते हैं ना, माइक्रोवेव ओवन जिसे कहते हैं, हर घर में होता है, इसमें मैंने मोल्ड रख दिया है। तीन मिनट का टाइमर आपके सामने लगाया है और वीडियो मैं यहाँ पे इसलिए दिखा रही हूँ ताकि कुछ लोग ये ना समझे कि मैं झूठ बोल रही हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो देखें ऐसा सामने आपके तीन मिनट आपके सामने मैंने टाइमर लगाया है और ये बेक हो रहा है Cake, ठीक है। तीन मिनट के बाद अब मैं आपको Cake चेक करा देती हूँ, आपके सामने खोल रही हूँ और देखिए माशाल्लाह से कितने अच्छे से Cake राइज़ हो गया है। अब जी इसको Cake को आपने ठंडा होने के लिए रख देना है। अब हम इसके ऊपर जो Chocolate लगानी है वो तैयार करेंगे।
Chocolate जो है ना, मैं डार्क Chocolate यूज़ कर रही हूँ। 120 ग्राम्स Chocolate है ये। इसके अंदर थ्री टेबल स्पून Milk add होगा, यानी कि दूध। ये मैं डार्क Chocolate क्रेव की इस्तेमाल कर रही हूँ। आप कोई सी भी Chocolate यूज़ कर सकते हैं, मिल्क Chocolate भी यूज़ कर सकते हैं, डेयरी मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। थर्टी सेकेंड्स के लिए इसको माइक्रोवेव कर लेंगे ताकि ये थोड़ी सी जो है ना गर्म हो जाए। ज़्यादा सेकंड्स ना लगाइएगा वरना Chocolate जल जाएगी। थर्टी सेकेंड्स के बाद देखिए जी कुछ इस तरह से हो गई है। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी चम्मच की मदद से। इजीली ये जो है ना मिक्स होती जाएगी। अगर जो है Chocolate आपकी सख्त है तो आप इसको 10 से 15 सेकंड मज़ीद जो है ना माइक्रोवेव कर सकते हैं। लेकिन जो मेरे पास Chocolate है वो बिल्कुल स्मूथ और सिल्की सी तैयार हो गई है। अब Cake की तरफ आते हैं। Cake देख सकते हैं आप माशाल्लाह से कितना सॉफ्ट लग रहा है देखने में। अब इसे मैं मोल्ड से बाहर निकाल लूँगी। Cake ठंडा हो गया है। इजीली Cake मोल्ड से बाहर निकल गया और इसका पेपर उतारेंगे। देखिए बगैर बटर पेपर के भी Cake बेक हो जाता है। अब Cake के ऊपर लगा देंगे डार्क Chocolate. अच्छा जी, जो डार्क Chocolate है ना, मैंने इसमें दूध ज़्यादा नहीं डाला, पतली Chocolate इसकी नहीं बनाई ताकि जो है ना Chocolate अच्छे से सेट हो जाए। अब ये आप पे डिपेंड करता है, आपको ज़रा थिन Chocolate पसंद है या थिक, वो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। तो मैंने पूरे Cake के ऊपर अच्छे से Chocolate लगा दी है और जी इसको आप डेकोरेट कर लेंगे। जैसे आपको डेकोरेशन पसंद है आप कर सकते हैं। किसी के लिए बर्थडे Cake बना रहे हैं, झटपट से जल्दी से बन जाएगा। पाँच मिनटों में मैंने आपको सिखाया, कोई झूठ नहीं बोला। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाजमी ट्राई करनी है, फीडबैक भी मुझे लाजमी देना है, मैं आपकी फ़ीडबैक का इंतज़ार करूँगी। और आपके सामने अब मैंने इसे कट किया है, super soft eggless chocolate cake बन के तैयार है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी पसंद आई होगी। और कोई रेसिपी अगर सीखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताएं, मैंने और भी काफ़ी अच्छी केक्स की रेसिपी सिखाई हुई है, आप मेरे चैनल का विज़िट कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा ताकि मज़ीद अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप सीख सकें। मैं मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखें, हमेशा खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।